दोस्तों, अगर आप रोजाना खाली पेट मेथी का पानी पीते हैं तो बहुत गजब के फायदे होते हैं। मात्रा क्या है, कैसे पीना है, कब पीना है और क्या-क्या फायदे हैं, ये इस वीडियो में मैं बताने जा रहा हूं, तो ध्यान से देखिएगा। हर घर में मेथी मिल जाता है, वो मेथी के दाने की बात कर रहा हूं, ना कि हरी मेथी की बात कर रहा हूं। तो मेथी के दाने अगर रात को आप रोजाना एक चम्मच सोते वक्त भिगोते हैं, कितनी मात्रा पानी में वो भी बताऊंगा मैं, हर चीज़ बताऊंगा, इसलिए इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। और वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और Facebook पे देख रहे हैं तो फॉलो जरूर कर लीजिएगा। तो मैं हूं आयुर्वेदिक Dr.Mukul Sharma और मैं यहां Ayurveda की या घरेलू इलाज के बारे में नॉलेज देता रहता हूं, इसलिए हमारे साथ बन जाइए और वीडियो नॉलेजेबल होती है इसलिए शेयर करते रहिएगा। तो बात करते हैं हम मेथी। दोस्तों, अगर आप रोजाना रात को अगर एक चम्मच पिसी हुई मेथी या नॉर्मल मेथी, दोनों में से किसी में भी एक एक चम्मच रात को भिगोकर कम से कम एक गिलास पानी में, यानी कि 250 से 300 एम एल पानी में, गर्म पानी में खासकर भिगोकर सुबह खाली पेट पीते हैं तो क्या-क्या फायदे होंगे। सबसे बड़ा फायदा होता है आपका डाइजेशन सिस्टम बहुत अच्छा हो जाएगा। आपको कभी भी खाना पचने में, खाना लगने में कोई दिक्कत नहीं आएगी, कब्जी नहीं रहेगी आपके शरीर में। और साथ में ये अगर ये चीज़ें इंप्रूव होंगी तो आपकी स्किन डिजीज सारी खत्म हो जाएंगी, यानी कि आपके स्किन पे ग्लो आना स्टार्ट हो जाएगा। क्योंकि अगर आपका पाचन तंत्र सबसे बढ़िया रहेगा तो आपकी स्किन डिजीज वैसे नहीं रहेंगे, क्योंकि ब्लड का ब्लड साफ रहेगा और ब्लड साफ रहेगा पाचन तंत्र की वजह से रहेगा और फिर आपको कभी कोई स्किन डिजीज भी नहीं होंगी। बाल झड़ना और आंखों में कमजोरी, ये भी बहुत इसमें फ़ायदेमंद है, करता है। और सेक्सुअल डिजायर इसमें बहुत काम की है मेथी, ये भी आपको मैं समझा देता हूँ। ये बहुत काम की चीज़ है मेथी, रोज अगर आप रेगुलर खाते हैं। इसमें वजन कम करने की भी क्षमता होती है। अगर आप रेगुलर मेथी के सेवन करते हैं तो वजन कम भी होगा आपका, आपके एक्स्ट्रा फैट नहीं बनेगा। और जो महिलाओं को पीरियड्स में पेन होता है बहुत ज़्यादा, वो भी नहीं होगा, रेगुलर पीरियड्स भी आएंगे अगर आप मेथी का पानी पियेंगी। आपको अंडा बनने में कोई दिक्कत नहीं होगी महिलाओं को, और पुरुषों में भी अपने स्पर्म में के फ़ायदे भी बहुत हैं मेथी के। तो बस ये है कि एक चम्मच से ज़्यादा नहीं लेना है और एक चम्मच ज़्यादा नहीं लेना, एक चम्मच से रेगुलर एक चम्मच बहुत है। रात को भिगोइए, खाली पेट पानी पिए, छान कर, वो भी ना कि उसको खाने लग जाओ, बहुत है पानी आपके लिए, क्योंकि रेगुलर बेस पे आप ले रहे हो। और 3-4 महीने के बाद आप उसमें गैप भी दीजिए। लगातार अगर आप पूरी ज़िंदगी भर पीते रहेंगे तो वो भी गलत है। 3 महीने लिया, 2-3 महीने का गैप दिया, फिर 3 महीने लिया, फिर 2-3 महीने का गैप दिया, ऐसा ही रूटीन बना रहना चाहिए। नहीं तो वो चीज़ क्या होती है शरीर के लिए साथ में बन जाती है और फिर क्या होगा, वो आपको असर दिखाना बंद कर देती है। वो चीज़ है तो आपको रिजल्ट मिलेंगे, अच्छी चीज़ है, आप रेगुलर इस्तेमाल कर सकते हैं, पूरा परिवार इस्तेमाल कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं। महिलाओं के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगी मेथी का पानी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ शेयर कीजिएगा और कमेंट कीजिए अपनी समस्याओं के बारे में, मैं आपके लिए और स्पेशल वीडियो लेके आता रहता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मेरी तरफ।